आम आदमी पार्टी की दिग्गज नेता और दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ चुकी हैं। जानकारी दे दें कि दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया की न्यायिक हिरासत 5 फरवरी तक बढ़ा दी है। कोर्ट का कहना रहा सीबीआई से कि सीबीआई को दिल्ली शराब नीति घोटाले मामले में जांच की स्थिति को लेकर स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने का निर्देश दिया गया है। इतना ही नहीं, कोर्ट का कहना है कि सीबीआई ऑफिस में दस्तावेजों की जांच को अब बंद किया जाता है। वहीं इस सुनवाई के दौरान कोर्ट में जजेस ने अपनी नाराजगी को भी जाहिर किया। दरअसल आपको बता दें कि मनीष सिसोदिया को कोर्ट में वर्चुअल तरीके से आज पेश किया गया और मामले की सुनवाई के दौरान राउज एवेन्यू कोर्ट ने तिहाड़ जेल अधिकारियों से सवाल कर लिया कि आखिरकार मनीष सिसोदिया को व्यक्तिगत रूप से पेश क्यों नहीं किया गया। कोर्ट ने सवाल पूछा कि मनीष सिसोदिया को व्यक्तिगत रूप से पेश न करने की अनुमति मांगने के लिए कोर्ट से क्यों नहीं पूछा गया। दरअसल न्यायिक हिरासत की अवधि जो आज खत्म हो रही थी, अब उस अवधि को एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है। ऐसे में दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में जिस तरह से मनीष सिसोदिया को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया गया, जिसे देखते हुए अदालत ने सख्त लहजे में कहा कि अगर अगले आधे घंटे में तिहाड़ अथॉरिटी द्वारा मेल नहीं भेजा गया तो वह लिखित स्पष्टीकरण मांगेंगे। कोर्ट ने स्टा, कोर्ट स्टाफ ने तिहाड़ जेल स्टाफ को ये सुनिश्चित करने के लिए कहा कि अगली तारीख यानी कि 5 फरवरी को मनीष सिसोदिया को प्रत्यक्ष रूप से यानी कि शारीरिक रूप से पेश किया जाए। इस तरह से कोर्ट से हिदायत मिल चुकी है। कोर्ट ने यहां पर सख्ती बरत दी है कि किस तरह से मनीष सिसोदिया को जो पेश किया गया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, इसको लेकर नाराजगी जाहिर की गई है। अब 5 फरवरी के दिन मनीष सिसोदिया को किस तरह से पेश किया जाएगा, ये देखना काफी ज्यादा अहम हो चुका है। जानकारी दे दें कि यहां पर जेल अधिकारियों ने इसका कारण भी बताया कि आखिरकार मनीष सिसोदिया को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए क्यों पेश किया गया। तिहाड़ जेल अथॉरिटी ने कहा है कि गणतंत्र दिवस की वजह से मनीष सिसोदिया को आज कोर्ट में फिजिकली पेश नहीं किया गया। आपको बता दें कि बीते साल 2023 में फरवरी के महीने में मनीष सिसोदिया को ईडी ने अपनी हिरासत में लिया और आज भी वह न्यायिक हिरासत में है। सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे मनीष सिसोदिया, लेकिन उनको राहत अब तक नहीं मिल पाई है। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।